हेलो साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार inspirall study में। मैं kapil choudhary आपका स्वागत करता हूं। और बच्चों, क्लास टेंथ का जो crash course हमने शुरू किया था उसके दो लेक्चर आप लोगों को मिल चुके हैं। आज ये तीसरा लेक्चर है जिसमें हम कुछ क्वेश्चंस और कुछ MCQ's डिस्कस करने वाले हैं। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, ठीक है। तो ज़्यादा समय वेस्ट ना करते हुए हम लोग पहले क्वेश्चन पर आते हैं। पहला क्वेश्चन हमारे सामने मैंने यहाँ मेंशन भी किया हुआ है, उसके बाद हम साथ-साथ पढ़ते भी चलेंगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन है कि एक भूरे रंग के चमकदार तत्व, यानी कि एक ब्राउन कलर का कोई शाइनी एलिमेंट है जो एक्स है, ये हमें नहीं बताया, ठीक है। जब इसको वायु की उपस्थिति में यानी ऑक्सीजन की प्रेजेंस में या फिर एयर की प्रेजेंस में हम लोग कह सकते हैं, हम इसको गर्म करते हैं या फिर जलाते हैं तो वह काले रंग का हो जाता है, ठीक है। यानी कि जब भी कोई एक ऐसा सब्सटेंस है हमारे पास, एक कोई ऐसा एलिमेंट है, ठीक है, जब उसको हम ऑक्सीजन की प्रेजेंस में या फिर एयर की प्रेजेंस में गर्म करते हैं तो वह काले रंग का हो जाता है, यानी ब्लैक कलर का हो जाता है, ठीक है। अब जब ये ब्लैक कलर का हो जाता है तो इस तत्व का नाम बताइए और इस तत्व से बने यौगिक का नाम बताइए, यानी उस एलिमेंट का नाम बताना है और उस एलिमेंट के साथ साथ जो कंपाउंड बनाया है, ठीक है, उसका नाम बताना है। क्लियर? पहली बात मैं आप लोगों को बता दूं कि जब हम लोग मैटर पढ़ते हैं तो मैटर में सबसे पहले हम लोग एटम पढ़ते हैं, ठीक है। ग्रुप ऑफ एटम यानी एटम्स प्लस एटम्स आपका मॉलिक्यूल बन जाता है, ठीक है, क्लियर, मॉलिक्यूल बन जाता है। उसके बाद जब मॉलिक्यूल और मॉलिक्यूल आपस में जुड़ते हैं यानी ग्रुप ऑफ मॉलिक्यूल्स, वो हमारे क्या बन जाते हैं, एलिमेंट बन जाते हैं, ठीक है, क्लियर, बहुत अच्छी बात है। उसके बाद जब एलिमेंट प्लस एलिमेंट यानी ये ग्रुप ऑफ एलिमेंट बन जाते हैं तो हमारे क्या बन जाते हैं, कंपाउंड बन जाते हैं, यानी यौगिक बन जाते हैं, ठीक है। तो ऐसा ही कुछ हुआ इसके साथ, यानी कोई सब्सटेंस है जो भूरे रंग का है, ठीक है, ब्राउन कलर का है, एक्स, उसको ऑक्सीजन की प्रेजेंस में यानी वायु की प्रेजेंस में गर्म करने पर वह काले रंग का हो जाता है। तो उस तत्व का नाम बताइए। अब इस तत्व का नाम जो है वो मैं आप लोगों को बता दूं कि ये है कॉपर, ठीक है, सी यू, सी यू इसका सिंबल है, ठीक है, और कॉपर इसका नाम है, ठीक। होता क्या है, जब हम लोग, हम, हमें ये तो पता चल गया कि ये कॉपर है, तो हमें क्या करना है, इसको वायु की उपस्थिति में गर्म करना है, जलाना है। तो क्या करना है, सी you plus O two, तो ये क्या बन जाएगा, सी यू ओ, ठीक है, यानी कॉपर, कॉपर ऑक्साइड, ठीक है जी, कॉपर ऑक्साइड। तो सिंपल सी बात है कि जो एलिमेंट है हमारा पहला वो कॉपर है, और जब कॉपर की रिएक्शन हम लोग करते हैं ऑक्सीजन की प्रेजेंस में तो ये कॉपर ऑक्साइड बनाता है, यानी जो ब्लैक कलर का सब्सटेंस आपका बना है, ब्लैक कलर का, वो आपका कॉपर ऑक्साइड है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है आप लोगों का। उसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए अगर इस क्वेश्चन में आपको दिक्कत हो तो तुरंत कमेंट कर सकते हैं, दिक्कत तो वैसे नहीं आएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा नंबर टू, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, मैग्नीशियम धातु का वायु में जलना। मैग्नीशियम, मैग्नीशियम धातु का वायु में जलना, ये भी आपको रिएक्शन ही करनी पड़ेगी। देखिए जब तक आप लोगों को रिएक्शन नहीं आएगी तब तक आप इन क्वेश्चंस को नहीं सॉल्व कर सकते, ठीक है। मैग्नीशियम वायु का, मैग्नीशियम धातु का वायु में जलना एक उदाहरण है, एक उदाहरण है, ठीक है। अब ये जो ऑप्शन दिए हुए हैं उन ऑप्शन के हिसाब से आपको छांट करके लिखना है। पहला ऑप्शन क्या दिया हुआ है आपको? पहला ऑप्शन दिया हुआ है भौतिक परिवर्तन, भौतिक परिवर्तन, ठीक है। नंबर टू पे दिया हुआ है रासायनिक परिवर्तन, ठीक है। भौतिक परिवर्तन मीन्स होता है फिजिकल चेंज, ठीक है, फिजिकल चेंज। रासायनिक परिवर्तन का मतलब होता है केमिकल चेंज, ठीक है। नंबर थर्ड पे जो हमारा ऑप्शन दिया हुआ है वो है उष्मागतिकी का, उष्मागतिकी का। और नंबर चार पे जो ऑप्शन हमें दिया हुआ है वो है इनमें से कोई नहीं, यानी नन ऑफ दीज, ठीक है। पहली चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके से हम लोगों को समझना है, मैग्नीशियम धातु है यानी Mg को वायु में जला रहे हैं तो Mg plus O two is equal to जो इक्वेशन बनेगी वो बनेगी MgO। जब इसको बैलेंस करते हैं तो टू एम जी यहाँ कर देते हैं और टू एम जी यहाँ पे, ठीक है। टू एम जी हो जाता है और O भी टू ही हो जाता है, क्लियर। अब उसके बाद, उसके बाद जो हमें मेन चीज जाननी है वो ये है कि ये केमिकल चेंज है या फिर ये फिजिकल चेंज है, ठीक। ये सिंपल सी बात है जो हमें जाननी है। अब एक बात बताओ, जब हमने किसी रिएक्शन, कोई रिएक्शन करा दी है यानी Mg plus O two, जब मैग्नीशियम की रिएक्शन ऑक्सीजन के साथ हो गई तो मैग्नीशियम धातु जल गई, ऐश मिला हमें, ठीक है। और ऐश मिलने के साथ साथ हमें एक नया प्रोडक्ट भी, एक नया सब्सटेंस भी हमें देखने को मिला। अब पहली बात मैं आपको बता दूं कि भौतिक परिवर्तन टेम्परेरी चेंज होता है, यानी इस परिवर्तन को अगर इसमें परिवर्तन होता है तो इसको वापस लाया जा सकता है, यानी ये रिवर्सिबल होता है, ठीक है। उसके बाद में भौतिक परिवर्तन में कोई नया पदार्थ नहीं बनता, कोई नया सब्सटेंस फॉर्म नहीं होता, ठीक है। तो पहला ऑप्शन तो ये है कि इसमें कोई नया सब्सटेंस बन रहा है, तो पहली चीज तो हमारी कटी हो गई कि भौतिक परिवर्तन नहीं है, ठीक है। उसके बाद में जरा चेक करते हैं कि रासायनिक परिवर्तन है या नहीं है, रासायनिक परिवर्तन है या नहीं। तो यहाँ पे केमिकल चेंज, केमिकल चेंज की जो प्रॉपर्टी है वो ये है कि एक नया सब्सटेंस बनाती है और इसको हम रिवर्स नहीं कर सकते, यानी इरिवर्सिबल होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो इसका ऑप्शन सही रहेगा वो रहेगा रासायनिक परिवर्तन, यानी मैग्नीशियम धातु का वायु में जलना रासायनिक परिवर्तन का एक उदाहरण है, ठीक है। ये बात आई होप के क्लियर हो गई होगी आपकी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, कई बार बोर्ड में भी आया है, ठीक है।
चलिए, I hope कि जितनी बातें मैं आप लोगों को बता रहा हूं ये सब सिंपली आप याद कर रहे हो, समझ रहे हो, कोई दिक्कत आपको नहीं आ रही है इसमें, ठीक है। उसके बाद नंबर तीन का जो क्वेश्चन है हमारा आज वो है two F E C L three, two F E C L three plus two H two O plus two H two O plus Y. Y की जगह पे हमें कुछ लिखना है यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद arrow two F E C L two plus H two S O four plus two H C L, ठीक है। उसके बाद में हमें क्या बताना है कि रासायनिक अभिक्रिया जो केमिकल रिएक्शन है इसमें वाई क्या है। तो ऑप्शन देख लेते हैं। नंबर वन ऑप्शन क्या है हमारा, नंबर वन ऑप्शन हमारा क्या है, एस यानी सल्फर। नंबर टू पे हमारा जो ऑप्शन है वो है एच टू एस, ठीक है। नंबर तीन पे जो हमारा ऑप्शन है वो है एस ओ टू, ठीक है। और नंबर फोर पे जो क्वेश्चन है वो है सी एल टू। यानी एक सिंपल सी बात समझो, हमें इस रिएक्शन में ये बताना है, ये जो वाई दिया हुआ है ना यहाँ पे, यानी F E C L three plus two H two O, तो यहाँ ऐसा क्या आएगा कि रिएक्शन में जो प्रोडक्ट है वो F E C L three plus H two S O four plus two H C L बन जाए, ठीक है। तो ऐसा छांटना है हमें। अब एक चीज़ देखिए, आप यहाँ पर F E C L three है, यहाँ पर एफ ई सी एल है मौजूद, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद एच टू ओ है, एच टू ओ भी यहाँ पर है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन देखना क्या है, वाई का देखना है। अब यहाँ अगर एस मैच करेंगे हम, यहाँ अगर एस मैच करेंगे तो डबल एच कहाँ से आएगा इसमें फिर, ठीक है। उसके बाद एस ओ टू करेंगे तो फिर हमारा जो, भाई सिंपल सी बात है कि सी एल टू का तो पत्ता कट है, क्योंकि इसमें एस भी आ रखा है यहाँ पर सल्फर, तो सिंपल सी बात है कि इसका तो पत्ता बिल्कुल कट है, सी एल टू तो नहीं आएगा यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद बात करेंगे तो सिंपल सी बात है, जब हम एफ ई सी एल थ्री और एच टू के साथ रिएक्शन करने के बाद ये प्रोडक्ट निकाल रहे हैं तो हमारा जो प्रोडक्ट इसमें आना चाहिए, यहाँ पर जो रिएक्टेंट आना चाहिए वो एच टू एस आएगा। यानी जब एच टू एस की रिएक्शन यहाँ पर करेंगे हम, यहाँ पर एच टू एस लिखेंगे हम, तो सिंपल सी बात है कि वही रिएक्शन आपके सामने आ जाएगी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन था आपका ये वाला, तो यहाँ पर जो पॉइंट है वो सेकंड वाला बिल्कुल सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, फोर्थ क्वेश्चन पे। फोर्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। कुछ बच्चे मेरे सामने पीडीएफ की जिद कर रहे थे, ऋषभ है एक बच्चा, उसने पीडीएफ के लिए बोला था। तो बच्चों मैं सभी को बता दूं, आपको केवल ऋषभ के लिए नहीं है, मैं सबको बता दूं, अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड, क्योंकि मैं इसको लिख करके तैयार कर रहा हूं, क्योंकि मेरे पास स्मार्ट बोर्ड की तो सुविधा अभी नहीं है। आप लोग धीरे धीरे चीज़ों को पसंद करेंगे, वीडियोस को पसंद करेंगे, तो शायद आगे हम लोग और बढ़ जाएं, ठीक है। आप लोगों का रिस्पॉन्स तय करेगा कि हम लोग कहाँ स्टैंड करेंगे, ठीक है बच्चों। तो अगर पीडीएफ की रिक्वायरमेंट हो आप लोगों को, तो आप मुझे या तो इंस्टाग्राम पे मैसेज करिए, वहाँ पे फॉलो करिए, ठीक है। फॉलो भी ना करें या मैसेज कर दें, वैसे बिना फॉलो किए मैसेज होगा नहीं, ठीक है। दूसरी चीज़, आप टेलीग्राम चैनल पर भी आ सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का मैंने लिंक दिया हुआ है मेरे अबाउट सेक्शन में, आप जाकर के देखेंगे तो वहाँ पर आप लिंक ओपन करके मेरे सीधे टेलीग्राम पे जा सकते हैं, ठीक है। ऑटोमेटिक आप उस ग्रुप में ऐड हो जाएंगे, वहां पर आपको पीडीएफ फाइल दे दी जाएगी, ठीक है। या फिर आप लोग मेरे फेसबुक पेज पर फेसबुक पेज को लाइक करके वहां पे मुझे मैसेज छोड़िए, आपका रिप्लाई सौ परसेंट होगा, ये आप लोगों को तो पता ही है। उसके बाद हमारा जो क्वेश्चन है नंबर फोर वाला, नंबर फोर में जो क्वेश्चन है, कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कोई विलयन, कोई विलयन लाल लिटमस को, लाल लिटमस को नीला कर देता है, नीला कर देता है, ठीक है, नीला कर देता है। इसका मान संभवतः क्या होगा, इसका मान संभवतः क्या होगा, ठीक है। यानी कोई सॉल्यूशन है और वो सॉल्यूशन आपका रेड लिटमस को ब्लू कर रहा है, ठीक है, रेड लिटमस को ब्लू कर रहा है, ठीक है, क्लियर। अब इसका मान यानी इसका जो पीएच वैल्यू बताना है, वो पीएच वैल्यू क्या हो सकता है, तो पहला ऑप्शन देख लेते हैं। पहला ऑप्शन क्या है, पहला ऑप्शन दिया हुआ है वन, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है आपका फोर, थर्ड क्वेश्चन दिया हुआ है आपका फाइव और फोर्थ क्वेश्चन दिया हुआ है आपका टेन। वैसे अगर मैं तुम्हें कहूँ, थोड़ा सा दिमाग लगा करके आप सोचेंगे, अगर आप यहाँ पे वीडियो को देख रहे हैं तो यहाँ पे एक चीज़ सिंपल है, है ना, हमारे पास ऑप्शन चार हैं। आप लोगों को पता है कि जीरो से लेके फोर्टीन तक आपका क्या होता है, जीरो से लेके फोर्टीन तक आपका होता है पीएच वैल्यू, ठीक है। उस पीएच वैल्यू में अगर हम बात करें तो जीरो से लेके सिक्स पॉइंट नाइन तक आपका एसिड्स होते हैं, ठीक है, एसिड्स होते हैं। सेवन जो होता है आपका वो न्यूट्रल होता है, ठीक है, उदासीन होता है, क्लियर, उदासीन होता है। अगर सेवन पॉइंट वन से फोर्टीन की बात करें तो सेवन पॉइंट वन से फोर्टीन की बात करें तो ये बेस होता है, यानी क्षार होता है, ठीक है, क्षार होता है और ये अम्ल होता है, क्लियर, ठीक। तो यहां पर एक चीज आपको देखने को मिल रही होगी कि कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है तो इसका मान संभवतः क्या होगा। अब यहां पर वन टू थ्री ये सब एसिड्स हैं और ये अकेला बेस है, तो सिंपल सी बात है एक बेस ही इसका क्या होगा, आंसर होगा। तो मेरे हिसाब से इस क्वेश्चन में कोई ज़्यादा दिक्कत आपको नहीं थी। कभी कभार ऐसा क्वेश्चन भी आ जाता है कि आपको थोड़ा सा, बस थोड़ा सा दिमाग लगा के सोचना है, भले ही आपको ये नहीं पता हो कि लाल लिटमस को नीला कौन करता है और नीले लिटमस को लाल कौन करता है। अब इस बात से ये भी पता हो गया कि लाल लिटमस को जो नीला करते हैं वो क्षार होते हैं, यानी बेस होते हैं, और जो नीले लिटमस को लाल करते हैं वो हमारे एसिड्स होते हैं, ठीक है। ये बात आपकी क्लियर हो जानी चाहिए, ठीक है। उसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। हम लोग सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को ही यहाँ पे सोच रहे हैं कराना, ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो इसमें। पहली चीज, कोई विलयन अंडे के पिसे हुए कवच से, ये फिफ्थ क्वेश्चन है, कोई विलयन, कोई सॉल्यूशन है, ठीक है, अंडे के पिसे हुए कवच, अंडे के, अंडे मीन्स एग होता है आपको पता है, अंडे के पिसे हुए कवच, पिसे हुए कवच से अभिक्रिया करके, यानी रिएक्शन करके, अभिक्रिया करके एक गैस उत्पन्न करता है, एक गैस उत्पन्न करता है, ठीक है, एक गैस उत्पन्न करता है जो चूने के पानी को दूधिया कर देता है, जो चूने के पानी को दूधिया कर देता है, ठीक है, दूधिया कर देता है। इस विलयन में क्या होगा, यानी इस विलयन में क्या हो सकता है, ऑप्शन जरा देख लेते हैं। नंबर फर्स्ट ऑप्शन है हमारा NaCl, NaCl। Number two option है हमारा HCl, ठीक है, नंबर टू है हमारा HCl। उसके बाद नंबर थ्री पे है हमारा LiCl, LiCl और नंबर फोर पे है हमारा KCl, ठीक है। अब यहां पर एक चीज देखिए आप, ये जो हमारा विलयन है ये अंडे के पिसे हुए कवच से रिएक्शन करके एक गैस उत्पन्न करता है। अब मैं आपको बता दूं कि जो अंडे का पिसा हुआ कवच है इसमें आपका कैल्शियम कार्बोनेट यानी CaCO3 होता है, ठीक है, CaCO3 होता है। अब जब इससे रिएक्शन करेगा कौन, कौन करेगा रिएक्शन, HCl reaction करेगा। तो HCl reaction करने पर ये क्या होगा, ये गैस रिलीज करेगा आपकी CO2, ठीक है, और आपकी H2, ठीक है, क्लियर है, ठीक है। H2O बनाएगा ये और आपकी गैस रिलीज कौन सी करेगा, CO2 करेगा। यानी यहां से जब ये रिएक्शन करेगा तो CO2 plus H2O आएगा, यहां पर रिजल्ट आपका H2O, ठीक है। तो CO2 gas release हो रही है, इसका मतलब आंसर हमारा क्या होगा, HCl होगा, ठीक है। ये तो बहुत आसान से क्वेश्चन है, बस आप लोगों को थोड़ा दिमाग लगाना है, ये पता करना है कि इसमें क्या होता है क्या नहीं होता, ठीक है। तो आपको सिंपल सी बात पता चल जाएगी, ठीक है बच्चों। I hope कि कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा उस पर चलते हैं, बहुत ही छोटा सा है लेकिन इंपॉर्टेंट है। Question number six, C A O C L two का प्रचलित नाम, का प्रचलित नाम, प्रचलित नाम क्या है, ठीक है। C A O C L two का प्रचलित नाम क्या है, ठीक है। तो यहां पर जो इसका आंसर होगा, यहां पर जो इसका आंसर होगा वो है शुष्क बुझा हुआ चूना, ठीक है, शुष्क बुझा हुआ चूना। क्लियर। नंबर सेवन क्वेश्चन पे आते हैं। नंबर सेवन क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। पीओपी की जल के साथ अभिक्रिया के लिए समीकरण लिखिए। पीओपी यानी प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है, प्लास्टर, ये मार्कर मुझे चेंज करना पड़ेगा, एक सेकंड रुको भाई। Plaster of Paris, plaster of Paris की जल के साथ, की जल के साथ अभिक्रिया लिखिए।
आप लोगों को पीओपी का फॉर्मूला पता है? बिल्कुल पता होगा, C S O four into half S two O, ठीक है। जब इसकी जल के साथ रिएक्शन होगी तो ये क्या बनाएगा, C A S O four into two H two O, और जब हम इसको बैलेंस करते हैं तो यहाँ one by one upon two लगाते हैं तो ये रिएक्शन आपकी हो जाएगी। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस के लिए समीकरण जो है आपकी ये पीओपी है यहाँ पर, ठीक है, ये आपका वाटर, ये आपका वाटर, ठीक है, और यहाँ पर ये बन जाएगा आपका जिप्सम, ठीक है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है आपके एग्जाम में कि जिप्सम को जब हम गर्म करते हैं तो क्या हमें मिलता है, ठीक है, या फिर अगर पीओपी की रिएक्शन वाटर से करते हैं तो हमें क्या मिलता है, जिप्सम मिलता है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आज नोट कर लो इसको, 90% इसके क्वेश्चन के आने के चांसेस हैं आपके बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। अब उसके बाद most important question class tenth के बायोलॉजी का क्वेश्चन है ये, ये मैंने इसलिए लिया है ताकि आप लोग इसको थोड़ा समझ सकें और आपके ये काम आ सके, ठीक है। क्लियर है बात बच्चों? अब यहाँ पर मैं आप लोगों को क्वेश्चन बताने वाला हूँ, ये लगभग एट्थ क्वेश्चन होगा हमारा, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और इस क्वेश्चन को पढ़ने में इंटरेस्ट भी आप लोगों को आएगा, ठीक है। चलिए, मानव वृषण, मानव वृषण शरीर के बाहर व्यवस्थित क्यों होते हैं, क्यों होते हैं, ठीक है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि मानव वृषण को कहते हैं ह्यूमन टेस्टिस, ठीक है। तो आप लोगों को पता होगा कि जो ह्यूमन टेस्टिस होते हैं, बहुत ध्यान से सुनना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बोर्ड में कई बार आया है, ठीक है। आप लोगों को पता है कि जो ह्यूमन टेस्टिस होते हैं वो बॉडी के बाहर रखे होते हैं, ठीक है। कुछ नाम आपको मैं बता दूं, ठीक है। पहली बात तो यही कि मैं क्वेश्चन दोबारा बता देता हूं आप लोगों को, मानव वृषण बाहर क्यों रखे जाते हैं, यानी मानव जो, जो ह्यूमन टेस्टिस होते हैं वो बाहर व्यवस्थित क्यों होते हैं, ठीक है। पहली चीज आप लोगों को पता है कि ह्यूमन टेस्टिस ऑलवेज बॉडी के बाहर रहते हैं, ठीक है, यानी उनको संभालने के लिए, ठीक है, हमें बहुत ध्यान से चलना फिरना पड़ता है। अगर एक बार हम डैमेज उसको कर लें तो हमारे सामने बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, हम लोग कोई भी काम नहीं कर सकते, ये भी आप लोगों को पता है, ठीक है। आप लोगों को याद होगा जब कभी हम क्रिकेट वगैरह खेलते थे तो वहाँ थोड़ा सा प्रॉब्लम आ जाती थी बॉल वगैरह की, तो उस चीज़ से आप समझ सकते हैं कि ह्यूमन टेस्टिस जो हैं वो अगर बाहर हैं तो वो कितने आ, हमें एक केयर के साथ रखना पड़ेगा, कितनी देखभाल उनकी करनी पड़ेगी हमें, ठीक है। तो पहली चीज़ अब सवाल ये उठता है कि जब पूरी बॉडी में बहुत सारे ऑर्गन्स हैं, बहुत सारे आपकी कोशिकाएं हैं, है ना, बहुत सारे सिस्टम बने हुए हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम है, एक्सक्रीटरी सिस्टम है, तो ये एक चीज़ केवल केवल सिंगल चीज़ टेस्टिस हमारी बॉडी से बाहर क्यों रखी गई, ये पूछना है, ठीक है। और ये क्वेश्चन कई बार बोर्ड में आया हुआ है, जब मैं पढ़ता था तो मेरे पास भी ये क्वेश्चन बोर्ड में आया था, मैं इसका एग्जैक्ट आंसर देके आया था, आप लोगों को बताऊं तो, ठीक है बच्चों। तो पहली चीज़ मैं आपको बता दूं कि जो टेस्टिस हैं वो स्क्रोटम में रखे जाते हैं, ठीक है, स्क्रोटम में रखे जाते हैं, यानी इसको बोलते हैं वृषण कोश, ठीक है, वृषण कोश, ठीक है जी, पहली चीज़। उसके बाद टेस्टिस जो है वो स्पर्म यानी शुक्राणु का निर्माण करते हैं, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए, शुक्राणुओं का निर्माण करते हैं यानी formation of formation of sperm, ठीक है, स्पर्म, ठीक है जी। अब सिंपल सी बात यह है कि अगर नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर की बात करूं, यानी जो हमारी बॉडी का, हमारे शरीर का तापमान होता है वो होता है सैंतीस डिग्री सेल्सियस, ठीक है, थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस। और सिंपल सी बात है बच्चों कि ज़्यादा टेम्परेचर में शुक्राणुओं का बनना पॉसिबल नहीं है, ठीक है, ज़्यादा वात आपका जो टेम्परेचर होगा उसमें शुक्राणुओं का बनना पॉसिबल नहीं है। तो इसीलिए जो आपका स्क्रोटम होता है, स्क्रोटम का जो टेम्परेचर होता है वो कहीं ना कहीं दो से चार डिग्री सेल्सियस तक इसमें कम हो कम हो सकता है, आ, कम होता है, उससे भी कम हो सकता है, ठीक है, वो तो डिपेंड करता है आपके सराउंडिंग्स का जो एटमॉस्फेयर है उस पर, ठीक है। पहली चीज़, हमारी बॉडी का जो नॉर्मल टेम्परेचर है वो सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। उस सैंतीस डिग्री सेल्सियस में स्पर्म का निर्माण नहीं हो सकता, बल्कि उससे कम डिग्री यानी कम तापमान उसको नीड होती है। तो दो से चार डिग्री सेल्सियस स्क्रोटम का तापमान ह्यूमन बॉडी से कम होता है, इसे ज़्यादा कम भी हो सकता है। तो वहाँ पर शुक्राणु आराम से फॉर्मेशन कर सकते हैं और उनको एक अच्छा इन्वायरमेंट भी मिल जाएगा, ठीक है। तो केवल और केवल आपका तापमान के कारण ही ह्यूमन टेस्टिस यानी कि जो मानव वृषण है वो बॉडी से बाहर रखे गए हैं। आज की वीडियो में बच्चों ये आठ ही क्वेश्चंस थे आप लोगों के लिए। अगर ये आठ क्वेश्चंस आपको अच्छे लगे हों तो आप वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर आप नए हो। अगर आप पुराने हो तो चैनल को शेयर करिए, वीडियोस को शेयर करिए और अपने क्लासमेट्स तक बताइए कि क्लास टेंथ की रेगुलर वीडियो जो प्रीमियर है उसके माध्यम से आपको लगातार शाम को आठ बजे दी जा रही है, ठीक है। अगर आप लोग बच्चे यहाँ से पढ़ते हैं तो सिंपल सी बात है कि आप लोगों को इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करा दिए जाएंगे कि आप अगर सेल्फ स्टडी करते हो तो आपको 95% तक गेन करने का मौका मिल जाएगा। तो आज की वीडियो में बच्चों बस इतना ही, फिर मिलते हैं कल ऐसी वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।